हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? I hope आप सब ठीक है। आज एक और पीसी लेके आया हूँ, अल्टीमेट पीसी है जिसका बजट ऑलमोस्ट एक 85k के अंदर बनाया है, जिसके अंदर हमने यूज़ किया इंटेल कोर i5, लेकिन बजट भी 85 है। रीज़न ये है कि ये पीसी लुक्स, परफॉर्मेंस सब कुछ बेस्ट है। चलो पहले मैं दिखाता हूँ इस पीसी का लुक्स कैसा रहेगा। लुक्स तो आपने देख लिया भाई, लेकिन अभी दिखाता हूँ मैं आपको परफॉर्मेंस, जिसके अंदर हमने यूज़ किया Intel core i5 12400F series का भाई Processor है। ये Processor एक अल्टीमेट है मिड रेंज गेमर्स के लिए और हाई एंड गेम भी आराम से कर सकते हो। जिनको 1080p level gaming करना है उनके लिए ये बेस्ट रिकमेंडेड Processor रहेगा भाई। 12400F का अगर आपका बजट है पाँच हज़ार रुपये एक्स्ट्रा तो 13400F भी आप ले सकते हो। 12400 मैं तो रिकमेंड करूंगा कि भाई जो प्राइस टू परफॉर्मेंस देख रहे हैं उनके लिए बेस्ट है। एकदम सुपर मदरबोर्ड बोल सकते हैं, काफी बजट इकोनॉमिकल है, WiFi 6 और ब्लूटूथ 5.3 इसके अंदर एनेबल्ड है। इसके अलावा भाई इस मदरबोर्ड के अंदर एक जो ड्रॉबैक है, टाइप सी पोर्ट है नहीं है। टाइप सी पोर्ट रहता तो ये मदरबोर्ड काफी अच्छा रहता। और इसके अलावा इसके अंदर हीट सिंक क्वालिटी भी उतना अच्छा नहीं है, लेकिन ये जो प्राइस पॉइंट पे ऑफर कर रहा है काफी अच्छा मदरबोर्ड है। जितने प्राइस में ले रहा है उससे बेटर परफॉर्मेंस आपको ये देगा। इसके अलावा ये DDR5 segment का मदरबोर्ड है, हालांकि ये प्राइस पॉइंट में कोई कंपटीटर का ऐसा मदरबोर्ड आता नहीं है। अगर आप रैम स्पेशली DDR5 के अंदर ढूंढ रहे हो तो ये मदरबोर्ड एक बेस्ट मदरबोर्ड रहेगा, इसलिए हमने यूज किया किंगस्टन की तरफ से आने वाला फ्यूरी, एक budget economical with heat sink वाला DDR5 5200 megahertz का रैम है। ये रैम अभी हमने इस पीसी के अंदर thirty two G B RAM use किया है। स्पेशली ये कस्टमर को gaming और EDITING दोनों यूज़ के लिए चाहिए था और बजट भी उनका 85,000 था। और SSD हमने यूज़ किया MSI की तरफ से आने वाला NVMe, एक बजट इकोनॉमिकल 5 इयर्स वारंटी वाला, और कस्टमर को ये जो प्राइस पॉइंट भी बेस्ट है और TBW भी ज़्यादा है और 2100 Mbps read and write speed है और 5 साल का रिप्लेसमेंट वारंटी है। और कस्टमर के नियरेस्ट प्लेस पे MSI का सर्विस सेंटर है, इसलिए उसने MSI का मदरबोर्ड, MSI का SSD उन्होंने चूज किया। अभी आते हैं भाई इसके अंदर जो Power Supply यूज किया वो भी हमने MSI की तरफ से आने वाला 650 watts 80 plus bronze rated power supply. ये एक बेस्ट प्राइस टू परफॉर्मेंस वाला Power Supply है। ये ब्रॉन्ज रेटेड के अंदर आता है और 5 साल का वारंटी रहता है। अभी इस पीसी के अंदर हमने जो केस यूज किया वो भी MSI का है, जिसके अंदर फ्रंट 360 mm Liquid cooler आप लगा सकते हो। आपको मैंने व्यू दिखाई दिया था कि यार पीसी लुक्स बेस्ट है, परफॉर्मेंस भी बेस्ट रहने वाला है। उसके अलावा जो बैक एग्जॉस्ट फैन भी हमने यूज किया है वो थर्मल राइट ब्रांड की तरफ से है।
अभी आते हैं graphic card. Graphic card customer को 3060 से बेस्ट चाहिए था या फिर 3060 चाहिए था, और 3060 से वो 4060 को ज़्यादा रिकमेंड मतलब प्रीफर्ड कर रहा था, और कस्टमर 4060 से काफ़ी सेटिस्फाइड है। रीज़न क्या है कि इसके अंदर DLSS 3 रहता है, इसकी कैश मेमोरी कंपेयर टू 3060 के हिसाब से ज़्यादा है, उसको 128 बिट के अंदर एक बेस्ट प्राइस टू परफॉर्मेंस और न्यू Graphics card चाहिए था, न्यू वर्जन वाला 4060 उन्होंने चूज़ किया। अभी आते हैं फाइनली इस पीसी के अंदर हमने स्टॉक कूलर रिमूव करके 360 mm Liquid cooler हमने यूज़ किया है। ये Liquid cooler यूज़ करने का रीज़न है कस्टमर का ये तीन शिफ्ट पे पीसी यूज़ होने वाला है। एक टाइम वो gaming भी करेगा, एक टाइम Trading भी करेगा, एक बार वो EDITING भी करेगा। 24/7 पीसी चलने वाला है, मतलब पीसी रुकने वाला नहीं है। इसीलिए उनको हमने Aqua Elite 360 V2 liquid cooler use किया। हालांकि इसके साथ में एयर कूलर भी काफ़ी अच्छा रहता है, लेकिन कस्टमर स्पेसिफिकली 360 mm Liquid cooler ही लगाओ मुझे, वो भी परफॉर्मेंस वाला। 12400 ओवरक्लॉकेबल Processor नहीं है, उसको ध्यान में रखते हुए आपका एयर कूलर भी एयर कूलर से भी काम चल जाता, लेकिन Liquid cooler रहने से आपका Processor का टेम्परेचर काफ़ी आइडियली कम रहता है और लाइफ भी ज़्यादा रहेगा। पाँच साल वारंटी आता ही है कूलर का, मदरबोर्ड का तीन साल वारंटी है, रैम का आपका दस साल वारंटी है, Ssd का पाँच साल वारंटी है, Power supply का आपका पाँच साल वारंटी है, Graphics card तीन साल वारंटी है। ऑलमोस्ट ये पूरा पीसी आपका तीन साल वारंटी रहेगा, तीन से दस साल एज पर मैन्युफैक्चरर। ये पीसी हम शिप करने वाले हैं जोधपुर, लेकिन आप इंडिया के कौन से भी कोने से रहने दो, आपको ऑल ओवर इंडिया हम शिप करते हैं। भाई फाइनली ये बोलूंगा, ये पीसी उनके लिए रिकमेंडेड है जो एक क्रिएटर्स है, गेमर्स है और entry level mid range gaming करना है, 1080p के लिए बेस्ट दासू एफपीएस चाहिए, उनके लिए ये पीसी रिकमेंडेड रहेगा। अभी इसके अंदर आप अपग्रेडेशन क्या कर सकते हो भाई? अपग्रेडेशन के हिसाब से अगर आप देखते हो 12400F की जगह मैंने आपको बताया था 13400F आपका एक पाँच हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पड़ जाता है। और उसके अलावा अगर आप 13400F करके और Graphics card है 3060 Ti की जगह, सॉरी 4060 की जगह 4060 Ti लगाते हो, एक दस हज़ार ऑलमोस्ट एक लाख रुपए के अंदर भी इस पीसी को कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। नहीं भाई मुझे तो और कम करना है तो आप रैम है सिक्सटीन जीबी अगर लगाओगे तीन चार हज़ार वहाँ कम हो जाएगा, Graphics card के अंदर आपका थर्टी सिक्सटी लगाओगे तो पाँच हज़ार कम हो जाएगा। अगर डी डी आर फोर में लोगे, मदरबोर्ड भी कम लोगे तो ऑलमोस्ट दस हज़ार रुपये ये पीसी और कम हो जाएगा। लेकिन हम पीसी कस्टमाइजेशन कस्टमर के डिमांड के हिसाब से करके देते हैं। और इसके अलावा Liquid cooler भी अगर यूज़ नहीं करो, स्टॉक कूलर से चलाओ तो आठ नौ हज़ार वहाँ पर भी कम हो जाता है। लेकिन super computer laptop I mean SCL gaming एकमात्र स्थान है जहां पर best to best price, best to best service और कस्टमर के डिमांड के हिसाब से हम पीसी कस्टमाइजेशन कर सक करके देते हैं। इसके अलावा ये पीसी के कंपोनेंट्स आपको खरीदना है, डिस्क्रिप्शन पे नंबर रहेगा, लोकेशन रहेगा, आप स्टोर पे विजिट करके भी बाई कर सकते हो। इसके अलावा ये हमारी वेबसाइट SCLGaming dot in से भी बाई कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन पे मैं बाइंग लिंक्स भी डाल दूंगा। वीडियो एंड तक देखने के लिए thank you, thank you so much. Channel को अभी भी सब्सक्राइब कर, नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर देना, लाइक कर देना, आगे से आगे शेयर करना, कमेंट में जरूर बताना ये बिल्ड कैसा था और नेक्स्ट आपको किस तरह के पीसी बिल्ड चाहिए।